हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर अंचली स्वागत करती हूँ मेरी चैनल आरवेद तबेस ओफ लाइफ में दालचीनी को वंडर स्पाइस भी कहा जाता है ये खाने का जायका बढ़ाने के काम आता है वहीं सेहत के लिहाद से भी इसके बहुत सारे फायदे हैं ये बहतरीन एंटि ऑक्सिजेंट है सेहत और खुबसूर्ती दोनों ही चीजों के लिए दालचीनी का इस्तिमाल किया जाता है दालचीनी में मौजूद कंपाउंड कई तरह के ओशदीय गुडों से भरपूर होते हैं जो सेहत के साथ साथ खुबसूर्ती भी बढ़ाते हैं दालचीनी अपने आख में एक अच्छी ओशदी है लेकिन दूद के साथ मिलाकर पीना और भी फायदे मंद है इसका दूद बहुत सी बिमारियों में फायदे मंद है और कई बिमारियों से सुरक्षा भी देता है इस दूद को कैसे बनाना है और इससे क्या फायदे मिलते हैं आईए जानते हैं लेकिन अगर अगभी तक आपने हमारे चैनल आरवेट दबेस ओफ लाइफ को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज कर लीजे और बेल आइकोन प्रेस कर लीजे जिससे नए वीडियो का नोटिफेकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके दालचीनी के दूद के फाइदे अच्छे पाचन के लिए अगर आपका डाइजेशन अच्छा नहीं है तो दालचीनी वाला दूद पीना आपके लिए बहुत फाइदेमंद है साथ ही ये गैस की प्रॉबलम में भी राहत देने का काम करता है दूसरा बलड शुगर लेबल को कंट्रोल करने में रिसर्च से ये साबित हो चुका है कि दालचीनी में कई ऐसे कंपाउंड पाए जाते हैं जो बलड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं खासकर दालचीनी का दूर डायवर्टीज के मरीजों के लिए बहुत ही फाइदेमंद है अच्छी नींद के लिए अगर आपको नीन नहीं आने की समस्या है या फिर आपको अच्छी नीन नहीं आ रही है तो ये दूद पीना आपके लिए बहुत फायदे मंद रहेगा सोने से पहले एक गलास दालचीनी वाला दूद जरूर लीजे कूपसूरत बालों और तवचा के लिए दालचीनी वाला दूद पीने से बाल और इसकिन से जोड़ी लगबग हर समस्या दूर हो जाती है इसका एंटी बाक्टीरियल गुर इसकिन और बालों के इंफेक्शन को दूर करके इन में खूपसूरती पढ़ाता है मजबूत हड्डियों के लिए हड्डियों को मजबूती देने के लिए लोग सालों से दालचीनी वाले दूद का इस्तेमाल करते आ रहे हैं यदि इस दूद का नियमित रूप से इस्तेमाल किया जाए तो ये गठ्या की समस्या को पैदा ही नहीं होने देता है ब्रेन की छमता बढ़ाने में दालचीनी का दूद तिमागी छमता बढ़ाने में बहुत ज़्यादा एफेक्टिव है यह पारकिंसन और अलजाइमर जैसे नर्वर सिस्टम के विकारों को भी तूर करने में मददकार होता है चहरे के दाग धबो को मिटाने के लिए भी यह दूद फायदे मंद है इसके लिए आप इसके पाउडर को शेहत के साथ मिला कर लगा भी सकते हैं दालचीनी का दूद बनाना बहुत आसान है इसके लिए आप एक ग्लास दूद को बॉयल कर लीजे अगर आप दालचीनी का टुकड़ा ले रहे हैं तो छोटा सा एक टुकड़ा इसमें डाल दीजे और उसे अच्छी तरह बॉयल करके और उसे छान कर आप पी सकते हैं लेकिन अगर आप पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो दूद को बॉयल कर लीजे इसमें आप आधा जब मुझ दालचीनी का पाउडर मिला लीजे आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा शेहद भी मिला सकते हैं और ये दूद आपका तयार हो गया तो ऐसे दालचीनी वाले दूद के फाइदे को पाने के लिए आप भी इसका इस्तिमाल जरूर करिए वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए और इसके फाइदे को पाने के लिए लोगों के साथ इसे शेयर जरूर करिए और चैनल को ऐसे ही वीडियो पाते रहने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए